प्रदीप सिख्वाल आज आपको ले चल रहा हूं एक बहुत ही बढ़िया जर्णी में प्रदान मंत्री ने दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस वे का फर्स फेज इनॉग्रेट किया था तो उसी की जर्णी पे आपको ले के चल रहा हूं जैपुर से निकले हैं और जीपीस के अंदर में गुडगाउं डाला है गुडगाउं 280 किलोमिटर्स दिखा रहा है यहां से और कवर करने का टाइम अराउंड 3 आर्स 40 मिनिट्स दिखा रहा है तो आईए शुरू करते हैं आज का सफर अभी 11 बज रहे हैं और देखते हैं कितना टाइम हमको लगेगा आपको जैसे पता है कि गाड़ी में ओवर स्पीडिंग कभी करता नहीं हूँ तो एक नॉर्मल स्पीड पर जितना टाइम लगता है उतना आपको पूरी इंफोर्मिशन दूँगा इस रोड के बारे में जैपुर से निकलके हमको आगरा की और जाना पड़ेगा और आगरा रोड पे अराउंड 60 किलोमिटर्स चलने के बाद में एक्स्प्रेस में मिलेगा दोसा के बाद में आप सभी से अन्रोध है कि इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और शेयर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो और अपने वैल्यूबल कमेंट्स भी देना मत भूलिएगा आप कमेंट्स देते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है नए वीडियो बनाने का और साथ-साथ में आप ये भी बताइए कि आप क्या देखना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा यह पहला टोल आगया है और यह टोल प्राइवेट गार्डियों के लिए लागू नहीं है यह उनली कमर्शल विकल्स को टोल देना पड़ता है यहां पर तो यह हमारे लिए फ्री है और आगे पुलिस की चेकिंग भी है नाकाबंदी है चेक कर रहे हैं सबको अप्रोक्सिमेटली 35 मिनिट्स लगे हैं घर से नैशनल आईवे तक पकणने के लिए और अब आगरा रोड पर पहुँच चुके हैं और अभी आगरा रोड की टनल आपको दिखाता हूँ और अब यह टनल क्रॉस कर रहे हैं बहुत ही जबरदस्त टनल बनाई है दूप से एक तम अंदर टनल में आने के बाद में एक बार के लिए थोड़ा दिखना कम हो जाता है आखों को सेट होने में टाइम लगता है इस जीप वाले को चैन नहीं है पैं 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 करते हुए जा रहा है आगे बहुत जल्दी है आगे जाने की आगरा तक भी यह फोर लेन है बड़ी अच्छी रोड है लेकिन हमको पूरा आगरा तक जाना नहीं है 60 किलोमेटर पे दौसा आता है दौसा के बाद से ही लेफ टरन ले ले लेंगे जगे जगे इंटरसेप्टर्स लगा रखें और जो भी 80 से उपर चल रहा है उनका चलान हो रहा है डेली आया था मैं कुछ काम से और कोलकता से ट्रेंज से आया था तो जब डेली तक आही गया तो सोचा कि गाउं का और जेपुर का एक चक्कर काट लूं तो मेरा एक कजन है गाड़ी तो इस बार में लाया नहीं साथ मैं तो उसकी गाड़ी मैंने बोरो कर ली पीन-चार दिन गाउं में रह गया एक-दो दिन जेपुर रह गया और आप वापस कोलकता की तरफ जा रहा हूं तो सोचा कि डेली आपको एक्सप्रेस हाइवे दिखा दूँ उसके ट्रेन में और इस ट्रिप पे जादा व्लॉगिंग करी नहीं वीडियो बनाये नहीं यह एक इंपॉर्टेंट जर्नी थी कि एक्सप्रेस बे अभी नया ही खुला ही है तो आपको यह तो दिखाना बनता ही था प्रेक्फस करके निकला नहीं हो गर से और इस बार राहस्तान आया तो कचोड़ी समोसा मिर्ची बड़ा यह सब कुछ खाया नहीं तो निकलते निकलते मिर्ची बड़ा ले लिया और एक लस्टी ले लिये तो रस्ते में जहां खाली सड़क आएगी वहां पे मिर्ची बड़ा और लस्टी का ब्रेक्फस कर लेंगे पुलिस की चेकिंग बहुत है इस रोट पे और अगर आप इस रोट पे आते हैं तो अपनी स्पीड लिमिट का ध्यान रखिए और अपने पेपर सारे ओके रखिए हर एक ग्रेड किलोमेटर दो किलोमेटर में पुलिस रोपती है चेक करती है जेपुर से निकलके अप्रोक्सिमेटली 25 किलोमेटर आगे आगे है और आज का पहला टोल भी आगे है यह जो आगे आपको right side वाली बस दिख रही है यह बस नहीं चला रहा है यह मौत चला रहा है इतना rough चला रहा है जैपुर से जब से निकले हैं तब से यह बस हमारे साथ में है और कम से कम 4-5 बार मिरको overtake कर चुका ही है और उसके बाद में यह कई सवारियां लेने के लिए र यह जो exact सामने चल रही है यह नहीं इसके आगे एक और जा रही है और यह जरूर किसी ना किसी को कभी मरेगा ही है और continuous honking कर रहा है कभी left कभी right एक दम उड़ाते में लेके जा रहा है मुझे लगता है कि अपनी बीवी से लड़ावा रहता है वो सारी frustration यहाँ पे निकाल रहा है लेकिन राहिस्थान स्टेट ट्रांसपोर्ट को भी ध्यान देना चाहिए कि अगर उनके ड्राइबर जैसी लापरवाई करते है तो उनको कुछ action लेना चाहिए और इसका जो conductor है वो आदा हवा में जोल रहा है लोगों को चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है साइड अटो साइड अटो यह है वो जनाब और आप देख सकते हैं कि अगर आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि मैं भी थोड़ी स्पीड में चल रहा हूं तो मैं पूरा अच्छे से capture नहीं कर पा रहा हूं वो साइड में देखिये थोड़ा कॉंशेस हो गया है मेरे को रिकोर्डिंग करते वे देख के यह जरूर कभी ना कभी किसी को मारेंगे ऐसे ड्राइवर अप्रोक्सिमेटली 60 किलमेटर्स चलने के बाद में इस रहम पर आगे है और अब नैशनल एक्सप्रेस पर इसका नंबर है इस पर चड़ेंगे और यहां का यह टॉल आ गया यहां हमारी एंट्री रिस्टर होगी यहां टॉल नहीं कटेगा जहां हम एक्जिट करेंगे वह हमां टोल कटेगा तो अफिशली नैशनल एक्सप्रेस पर पे हमारी एंट्री हो गई है और टाइम हो रहा है यहां पर अभी 1241 तो देखते हैं कि इस एक्सप्रेस वे में कित्ती देर में हम कितना किलमेटर कवर करेंगे 181 किलोमेटर्स तक इसी रूट पर रहना हमको और रोट देखिए कितनी शांदार है कितनी जबरदस्त है 120 की स्पीड लिमिट है इस रोट पे और मेरा कुछ मानना है कि 100 से उपर गाड़ी नहीं चलानी चाहिए कभी कबार कोई टेस्टिंग के लिए अगर आपने उपर नीचे कर लिया वो अलग बात है तो इसलिए मैं इसको 100 पर ही चलाऊंगा इस हाइवे पर और एट लेन हाइवे है यह चार लेन इस तरफ है चार लेन उस तरफ है बीच में डिवाइडर भी बहुत अच्छा बड़ा सारा छोड रखा है और प्लांटेशन कर रखा है अभी प्लांट्स छोटे हैं फ्यूचर के अंदर में यह 12 लेन तक gdzie- econom teak हो सकता है यह फ्लायाओर और बहुत ही जलदी इसके अंदर पैं इलेक्ट्रीक एक्स्प्रेश्वे भी बनेगा जो इलेक्ट्रीक डूड्स कारीयर है ऐलेक्ट्रिक ट्रॉक्स हैं बहो इसमें चलेगी डेली से निकल के मुंबई तक आप अराउंड 12-13 आउर्स में इसको कवर कर लेंगे लेकिन एक्सप्रेस वे में 12-13 गंटा कंटिन्यूस गाड़ी चलाना इस टास्क क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ करने को होता नहीं है ड्राइवर को तो ड्राइवर क्या बहुत हो जाता है बहुत ज़्यादा तो उसको जनरली कुछ-कुछ देर में ब्रेक्स लेने पड़ते है नीद आने लगती है लेन्स के लिए बहुत अच्छे साइन बोर्ट्स लगे वे है बसस के लिए 100 स्पीड है ड्रक्स के लिए 80 है और छोटी काड़ियों के लिए 120 है 1033 टोल फ्री नंबर है एमर्जेंसी नंबर है यहां का इस हाइवे में अगर कोई भी आपको दिक्कत हो परिशानी हो तो आप 1033 डायल कर सकते हैं और आपको असिस्टेंस मिल जाएगी यहां से इतने बढ़िया एक्स्प्रेस वे में आ जाएं और जब ब्रेक्फस्ट नहीं किया वा हो और जैपूर की फेमस रावत से मिर्ची बढ़े लाएवे हों तो वो मिर्ची बढ़े को इस एक्स्प्रेस वे में खाने का मज़ा ही अलग है चीर्ज अहां स्वादिश्ट शांदार मिर्ची बढ़ों का प्रेक्फस्ट हो गया है और अब आपको रोड के कुछ नजारे दिखाता हूं रोड के डड़ाइडर पे देखिए प्रांटेशन कितना अच्छा कर रहा है और फूल कितने अच्छे लग रहे है यल्लो फ्लावर बहुत अच्छे लग रहे है बहुत सूंदर लग रहे है इस पूरी रोड में आप सर्विलेंस के अंडर रहते हैं हर जगे कैमराज लगे वे हैं, स्पीड डिटेक्टर लगे हैं, इंटरसेप्टर लगे वे हैं और जब मैं ब्रेक्पस कर रहा था तो एक रेस्ट एरिया, सर्विस एरिया भी आया था यहां पर अलाकि मुझे ऐसा लगा नहीं कि वो ऑपरेशनल है, लेकिन काम है, चालू है महाँ पर, बना हुआ है आगे आने वाले कुछ दिनों में ऑपरेशन्स में आ जाएगा एक्सप्रेस वे में चलने के टाइम में भी आपको ध्यान डखनी की जरूत है, यह देखिए, यह आज मी रोड क्रॉस कर रहा है यह कहां से गुसा है, कैसे गुसा है पता नहीं और बहुत ही मस्ती से लहराते में चल रहा था तो एक्सप्रेस वे में आप जब भी गाड़ी चलाई है तो एकदम केरलेस होके गाड़ी मत चलाई है डेली यहां से 227 किलामेटर्स बता रहा है और मैक्सिम्म 8-10 मिनिट हुए हमको एक्सप्रेस वे में चड़े वे और तब से अराउंड 14-15 किलामेटर्स चल चुके हम इंडिया के सब एक्सप्रेस वे तो नहीं कहूंगा यह ज़रूर कहूंगा कि अल्मोस सारे एक्सप्रेस वे इस पे गाड़ी चला चुका हूं और यह दो बार नहीं 4-4-5 पार चला चुका हूं और यही एक बाकी रहावा था और एक महा संव्रित्डी मार्क बड़ा डिफिकल्ट है बोलना, महा संव्रित्डी मार्क जो है नाकपुर से श्रिडी के लिए जो अभी वो भी रिसेंटली चालू हुआ है वो भी बाकी है मेरा तो बहुत जल्दी उसको भी पुरा टेस्ट करेंगे और ये डेली से बॉम्बे जब पुरा कंप्लीट हो जाएगा अभी भी बहुत सारा काम बाकी है इस रोड पर काम प्रक्रती पर भी है काम चल रहा है और ट्राफिक अच्छा खाचा है ऐसा नहीं है कि बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है राडियो का मुवमेंट है इस रोड पर और आने वाले टाइम पर बहुत बिजी रोड होने वाली यह है एक्सप्रेस हाइवेब जितने भी बने हैं उनमें प्रॉब्लम एक यह है कि एक तो रोड इतनी सीधी है कोई बहुत जादा टर्निंग या कर्व्स और इस सब नहीं है तो चलाने वाला बढ़ा बोर हो जाता है और as of now highways के आसपास में कुछ ऐसा scenic beauty भी नहीं है हाला कि यहाँ पे कुछ पहाडवाड कुछ है आसपास में लेकिन जैसे जंगल है हर्याली है कुछ नदी चल रही है कुछ कुछ आदमी काम करते वे दिख रहे हैं यह इस तरह के नजारे नहीं दिखते है लेकिन गाड़ी चलाने के अंदर में बड़ा मज़ा आता है और ठकान नहीं होती है जो नॉर्मली अगर हम कोई distance अगर हम 300 km का आराउंड 6-7 गंटे में कवर करते हैं माउंटेंस देखिए कितने जबरदस लग रहे हैं और एक्सप्रेस वे में बस यही सब कुछ देख सकते हैं आजपास खेत हैं तो हलांकि खेती अभी खतम हो गई है कि उनकी खेती का सीजन है उसाइद पूरा complete हो गया है तो इतनी हर्याली नहीं दिख रही है यह आगे यह एक रेस्ट एरिया का बोर्ड बनावा है लेकिन यहां बनावा कुछ भी नहीं है दो सिप्ता है काम चलेगा बोट्स पहले लगा दिये है डेली 206 किलोमेटर्स है यहां से मैं सौकी स्पीड में चल रहा हूं और लोग मेरे को अवर्टेक करके ऐसे निकल रहे हैं आगे जैसे कि मैं कोई 30-40 की स्पीड में चल रहा हूं और वो सौकी स्पीड में चल रहा है यह पहाड देखे कितना जबर्दस लग रहा है जैसे कुछ रॉक्स रखे वे हैं इसके उपर में ऐसा लग रहा है कि जानमूज के बनाया गया है और एकदम पीक के उपर में एक छोटा सा पत्थर और बड़ा हुआ है एक चीज मैंने अभी नोटिस करी है कि अनलाइकली जितने भी एक्सप्रेस में हैं तो दोनों लेंस को डिवाइड करने के लिए जो बीच के डिवाइडर होते हैं उनमें भी रेलिंग्स लगी भी होती है इस एक्सप्रेस में अभी लगी नहीं है हो सकता है बाद में लगाएंगे लेकिन अभी है नहीं आप है और जितने भी प्लांट्स लगे हैं उनको वाटरिंग करने के लिए ड्रेप एरिकेशन लगा रखा है ताकि सब प्लांट्स को एकदम टाइम टू टाइम पानी भी मिल सके और वाटर वेस्टेज भी नहीं हो यह पूरा हाइवे बहुत ही सोज समझके बनाया हुआ है जगे-जगे वाटर चारजिंग बिट्स भी बने वे हैं तो जितना भी बरसाद का पानी इन रोड्स पे एकटा होता है वो एक जगे जाके मिलता है और जगे-जगे छोटे-छोटे वेल्स बनाया वे रहते हैं तो वो पानी उनके अंदर में चला जाता है तो उससे groundwater charging points बोलते हैं उनको तो यह बहुत अच्छी बात है नेचर को भी पूरा ध्यान रखा गया है और जितना ज़्याद से ज़्यादा नेचर का फाइदा उठा सकते हैं वो उठाया गया है groundwater charging के बहुत सारे फाइदे हैं एक तो roads पे unnecessarily पानी जमा नहीं होता है पिट्स के अंदर में जाके इसे ग्राउंड लेवल वाटर जो है उसको बढ़ने में बहुत मदद मिलती है बाइकर्स के लिए एक अच्छी ख़बर नहीं है मैंने अभी कुछ बोट देखे और बहुत जगे लगे में भी है इस रोट में ट्रैक्टर्स एनी काइंड ऑव काट्स बैल गाड़ी गोड़ा गाड़ी कुछ भी वो अलाउट नहीं है और उनके साथ में बाइक भी इस रोट को ज़रूर मिस करेंगे स्टीड गंज जगे जगे लगे भी है लेकिन मुझे लग रहा है कि वो अभी चालू नहीं है उस दिन पहले में एक आर्टिकल पढ़ रहा था जबसे ये एक्स्प्रेस वे चालू हुआ है उसके बाद में जो पुराना जो हाइवे था जेपू डेली हाइवे उसमें ट्राफिक थोड़ा कम हो गया अराउंड 20-30% की कमी आई है उस ट्राफिक में और जब ये रोड पूरा बॉमबे तक बन जाएगा जो पुराना हाइवे है बॉमबे जाने के लिए उसमे भी बहुत ज्यादा ट्राफिक कम हो जाएगा मुझे लगता ऐसा क्योंकि अभी जितनी भी गाड़ियां पॉमबे जा रही है वो डेली से जैपूर, जैपूर से अजमेर, किशनगट, वहाँ से उदैपूर, उदैपूर से एमदाबाद ये रोड पकड़के जाती है काफी लंबा रूट है वो और टाइम बहुत जादा लगता है तो जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो बारा से तेरा गंटे क्लेम कर रही है गवर्मेंट कि तेरा गंटे में छोटी गाड़ियां पहुँच जाएगी तो उस रोड पे ट्राफिक की बहुत कमी आने वाली है और फिर वो मुझे न्यू डेली स्टेशन छोड़ देगा और वहां से मैं दुरंतो ट्रेन पकड़ूंगा और दुरंतो से मैं हवडा की और निकलूंगा ये जो ट्रिप में आपको दिखा पा रहा हूँ आप स्पेशल थैंक्स टो संदीप ओजा एं कुनाल व्यास दोनों मैं थोड़ा सा मार्जिन पीरेड लेकर निकला हूं कि ड्राइवर कहां मिलेगा तो कई सेंटर पॉइंट में मिलके उसको गाड़ी दे देंगे वापस और उनका ही ड्राइवर मुझे हावडा याद आ रहा है उनका ही ड्राइवर मुझे नियू डेली स्टेशन छोड़ द कैमरा शाही थे तो मैंने इसलिए ट्रेन की जर्नी शूट नहीं करी थी कुछ एक शॉट्स लिए हैं वो मैं कही ना कहीं बीच में डाल दूंगा और अब देखता हूं कि अगर खाली रहा या अगर पैसेंजर्जर्स अगर कमफर्टेबल रहे तो मैं यह जर्नी भी डालू रहते हैं पता नहीं कहां से नंबर मिल दाते हैं और जिस अपार्टमेंट में रहता हूं हो आप लुए तक रिदना चाते हैं कि रोज फ़ोन करते दू नॉट डिस्टर्ब भी अक्टिवेट कर रखा है, स्पैम कॉल उसको बंद कर रखा है, लेकिन पता नहीं कहां से नंबर आ जाता है, कैसे नंबर से ये करते हैं, बड़ा परिशान कर रखा है अगर आपको भी इस तरीके के कॉल जाते हैं, तो प्लीज कमेंट सेंक्सेशन में बताइए, और अगर आपने इन कॉल से निजात पा लिए, तो मुझे भी कोई आइडिया सुझाई है प्रभू, कि ये कॉल्स मेरे बंद हो जाएं इस एच्प्रेश वेज में ट्राफिक अभी साही अच्छा कासा है और अच्छा मोवमेंट है इसके अंदर में, छोटियों गाडियों का भी और कमर्शियल विएकल्स का भी, ट्रॉकों का भी हाइवेस पे देखिए ये एक बहुत ही रेर गाड़ी मिली है मज़े जनरली आपको हाइवेस और एक्स्प्रेस वेस पे एवी चलती भी नहीं दिखती है और ये भाई एवी चला रहे है अभी ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास में और यहां देखिए आप ये कुछ रोड़ पे हेली पैट्स भी बने वे है एवी का इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप होई रहे है और आगे आने वाले फ्यूचर में आपको बहुत सारी इवी दिखने लगेंगी रोड़ पे सिटी में तो बहुत देखी रही है हाइवेस पे नहीं दिखती है एम जी की है ये गाड़ी इनका लिमिटेशन यही है कि इनकी रेंज थोड़ी कम है कंपनिया तो क्लेम कर देती है कि 400 है साड़े 400 है 500 है बट इतना निकलता नहीं है उनमें और इसी के साथ हमारा टोल प्लाजा भी आगया है क्योंकि ये गाड़ी मेरी नहीं है तो इसके टोल के मेसेज़स मेरे पास आते नहीं है तो मैं आपको बता नहीं पाऊंगा कि कितना टोल लगा है जैपूर से गुड़गाओं पहुचने में अप्रोक्सिमेटली मेरे को साड़े तीन गंटे लगे हैं और इसके अंदर में जैपूर का ट्राफिक भी मैं काउंट कर रहा हूं और गुड़गाओं मैं पूरे ट्राफिक में अंदर नहीं जा रहा हूं तो इसलिए अप्रोक्सिमेटली बता रहा हूं और मैंने स्पीड भी कहीं हंट्रेट से उपर मैं गया नहीं और एक दो जगे में रोका भी हूं तो वो सब ये साधी तीन गंटे में काउंटेड है यहां से हम एक्जिट ले रहे हैं इस एक्स्प्रेश में का बहुत ही अच्छा एक्स्पीरेंस रहा और बड़ा मज़ा आया गाड़ी चलाने के लिए अरे चाची यह चाची बड़ी बोलती है वीज-वीज में फाइनली एक्स्पेस्वे की यह जर्णी यहीं एंड करते हैं और जैसा कि मैं बार-बार आपको बोल चुका हूं कि यह गाड़ी मेरी नहीं है तो हैंस फ्री माउंन चीश अर शसे वह लगे भी नहीं यह में नहीं हैं जिलावक से लिए आपको पयंगा और आशा करता हूं आपको यह यह फशंद आया होगा अगर आपको पसंद आए तो प्लीज दू लाइक शेर और चैनल में अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने valuable comments भी जरूर दीजे और कुछे questions मैंने आपको पुछे उसके जवाब दीजे उनका feedback दीजे और future में आप कहां घूमना चाहते हैं और कहां चाहते हैं कि मैं आपको लेकर चलूँ वो भी जरूर बताईएगा तो मैं फूरी कोशिश करूँगा आपको वो जगे दिखाने की thank you thank you so much for watching have a nice time